नमस्कार कैसे यह आप सब स्वागत है आपका अपनी यूटूब चैनल पर जिसका नाम है जो पिस फैशन है ना तो आज की वीडियो में हम देखने वाले ही बेबी फ्रॉक का मेजर्मेंट कैसे लेते हैं और उसकी कटिंग कैसे करते हैं वीडियो को अंतक देखिए वीडियो बहुती नौरेजबल होने वाला हैं तो फिर चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं मैंने यह आप एक कपड़ा लिया है और इसे मैंने उल्टी साइड फोल्ड किया है इसे मैंने फोल्डिंग पे लिया है अब हम सब से पहले इसकी लंबाई लेते हैं लंबाई हमारी चोदा इंच है चोदा इंच पे हम मार करते हैं और नीचे हमें देड़ इंच लेना है देड़ इंच वड़ाना है अब हम लेते हैं शोल्डर शोल्डर हमारा साइड तीन इंच है और गले के लिए हम यहां पे देड़ इंच ले रहे हैं अब आएगा हमारा आरम होल आरम होल हमारा चार इंच पे हैं अब हम लेते हैं चेस्ट चेस्ट हमारी सोला है और उसका वनफोर्ट चार आता है और उसके आगे हमें एक इंच बढ़ाना है यह हमने बढ़ा लिया अब हम लेते हैं हमारा आरम होल आरम होल हमें पाउन इंच पे लेना है और इसे यहां से अराउंचिप में जोड़ना है यह हमने जोड़ लिया अब हम लेंगे कमर की लंबाई कमर की लंबाई हमने 6 इंच पे लिये हैं और हमारा कमर गेर चोड़ा है और उसका वनफोर्थ साड़े तीन इंच पे लेने वाले हैं हम एलिया साड़े तीन इंच और उससे आगे हमें एक इंच बढ़ाना है यह हमने एक इंच बढ़ा लिया आगे और बॉटम की तरफ हमें जो जितना गेर लेना है हम उतना ले सकते हैं मैं यहाँ पे आट इंच पे ले रही हूँ यह हमने दोनों लाइनों को आट इंच पे लिया और कमर गेर से नीचे बटम तक हमें सीजी जाइन जे देने हैं यह हमने दे दी और नीचे से उपर तक हमें एक इंच लेना है और इसे एक इंच क्रॉस में भी एक इंच बढ़ाना है और अब हम इसे राउंड शेप में जोड़ते हैं अब हम लेते हैं गली की लंबाई गली की लंबाई में डाई इज पे ले रही हूँ यह हमने लिया और हमें जो आकर देना ही वह अब हम देंगे मैं यहाँ पे राउंड शेप में दे रही हूँ इस तरह से हो गई हमारी नापे अब हम इसे कट कर लेते हैं कि इस तरह से हो गई हमारी आगे की साइड आब हम इसे साइड में रखते हैं अब मैं यहां पे एक और कपड़ा लिया हैं इसे फोल्णिंग पर लिया है हमने जो पेले वाली कटिंग के थि आगे की आगे की कटूझ को इस कपड़े पर रखते हैं अच्छी तरह से रखना है और अब हम इसे पूरे साइड से मार्किंग कर लेते हैं इस तरह से हो गई मार्किंग हमने गला कट नहीं किया अभी तक मार्किंग नहीं किया गला हमें ऊपर से नीचे पीछे वाला गला एक एच पे लेना है और उसे भी राउंड शेप में लेना है यह हमने लिया अब हम इसे भी कट कर लेते हैं इस तरह से हो गए हमारी पीछे की भी साइड कटिंग करके रेडी है और यह हमारी आगे की साइड इसे ओपन करेंगे तो यह कुछ इस तरह से दिखेंगे अब हमारी आगे की साइड और यह हमारी पीछे की साइड इसे भी ऊपन करेंगे तो यह भी इस तरह से दिखेंगे इस तरह से दिखेंगें इस तरह से हो गई हमारी आगे की और पीछे की दोनों साइड की कटिंग तो फिर केसा लगा आज का हमारे वीडियो बेबी फ्रॉक कटिंग के बारे में आपके जो भी सवाल होंगे आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए मैं उसके अंसर ज़रूर नहीं हूँ वीडियो पसंद आया हम तो लाइक जरूर कीजिए वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शियर कीजिए और एसी इंटेस्टिंग वीडियोस देखते रेले के लिए हमारी चैनल को सबस्राइब कीजिए और बेल आइकोन को प्रेस करके औल कर देजि He ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पेरे मिलती रहें तो फिर चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में